हेलो स्टूडेंट्स, मैं GURJIT MAM Daksh academy ladwa के youtube चैनल पे आपका स्वागत है। तो बच्चों, हमारी shabd bhed की सीरीज़ चली हुई थी। आज shabd bhed की सीरीज़ में हमारी लास्ट क्लास रहेगी। आज हम करेंगे रूप, प्रयोग और व्याकरण के आधार पे शब्दों के भेद और एक अर्थ के आधार पे शब्दों के भेद। तो सबसे पहले हम करते हैं रूप, प्रयोग और व्याकरणिक विवेचन, यानी कि व्याकरण के आधार पे शब्दों के भेद। रूप के आधार पे, प्रयोग के आधार पे और व्याकरण के आधार पे शब्दों के दो भेद होते हैं। शब्द के दो प्रकार होते हैं, एक होते हैं विकारी शब्द और एक होते हैं अविकारी शब्द। तो बच्चों, विकारी और अविकारी शब्द टॉपिक इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में अक्सर इसमें से ऑब्जेक्टिव बन जाता है। सबसे पहले तो हमें पता होना चाहिए कि विकारी शब्द क्या होते हैं और अविकारी शब्द क्या होते हैं। तो बच्चों, जैसे विकारी शब्द, इसके नाम से ही क्लियर हो रहा है, विकारी शब्द यानी कि जिन शब्दों में विकार हो जाता है, चेंज हो जाता है, परिवर्तन हो जाता है, उन्हें क्या बोलते हैं हम? विकारी शब्द बोलते हैं। तो विकारी शब्द किन में? जिनके लिंग, वचन, कारक, आपने ये बातें याद रखनी है। जिनका जेंडर चेंज हो जाता है, मूल शब्द का जेंडर चेंज हो जाता है, यानी कि स्त्रीलिंग और पुल्लिंग, और वचन चेंज हो जाता है, कारक चेंज हो जाता है, उन्हें क्या बोलते हैं हम? विकारी शब्द। यानी कि जिन शब्दों के वचन, कारक और लिंग चेंज हो जाता है उन्हें हम क्या बोलते हैं? विकारी शब्द बोला जाता है। और जो विकारी शब्द होते हैं बच्चों, जैसे संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया। कई बार इनमें से भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि बताएं इनमें विकारी शब्द है या अविकारी शब्द है, संज्ञा विकारी शब्द है या अविकारी शब्द है। तो संज्ञा है, सर्वनाम है, विशेषण है और क्रिया है, ये चारों के चार विकारी शब्द होते हैं, यानी कि इनमें किसी न किसी तरह का चेंज हो जाता है। किसके आधार पे? जेंडर के आधार पे, वचन के आधार पे, कारक के आधार पे। तो आपने याद रखना है, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया, ये होते हैं विकारी शब्द। और अगर इनके एग्जाम्पल की बात करूं बच्चों, जैसे लड़का पढ़ता है, ठीक है, मैंने ये यहाँ पे सेंटेंस लिखा है, लड़का पढ़ता है। इनमें जो मूल शब्द है वो चेंज होता है। जैसे लड़का है, यहाँ पे मूल शब्द क्या बनता है? लड़का। अगर हम इसका वचन चेंज करते हैं तो क्या बनेगा? लड़के पढ़ते हैं, यहाँ पे इसका वचन चेंज हुआ। और अगर हम जेंडर चेंज करते हैं तो क्या बनेगा? लड़की पढ़ती है।
ठीक है। और अगर हम इसका भी वचन चेंज करते हैं तो क्या बनेगा? लड़कियां पढ़ती हैं। कारक अगर हम चेंज करते हैं, कारक में परिवर्तन करते हैं तो लड़कों ने पढ़ा, तो ये हुआ इसका। अब मूल शब्द है उसी को चेंज करना है हमने, लड़कों ने पढ़ा, ये क्या हुआ? इसका कारक में परिवर्तन हुआ। अगर हम इसके सर्वनाम की बात करते हैं, सर्वनाम परिवर्तन कैसे होता है? जैसे मैं पढ़ता हूँ, ठीक है, मैं पढ़ता हूँ। अब मैं क्या है? उत्तम पुरुष, उत्तम पुरुष जिसे हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं? फर्स्ट पर्सन बोलते हैं। तो मैं पढ़ता हूँ, ये उत्तम पुरुष है। अगर इसका मैं जो है ये मेन वर्ड है, इसको, इसका अगर हम परिवर्तन करते हैं तो क्या बनेगा? तुम पढ़ते हो, ठीक है। अब तुम किस में आ गया? ये सेकंड पर्सन में आ गया, यानी कि मध्यम पुरुष में आ गया। अब देखो सर्वनाम भी परिवर्तन हो गया है। और नेक्स्ट अगर हम इसका अन्य पुरुष में परिवर्तन करते हैं तो वे पढ़ते हैं, ठीक है। और वे क्या है? अन्य पुरुष, यानी कि थर्ड पर्सन। तो ये हुए बच्चों विकारी शब्द। आपने चार बातें याद रखनी है, जिनका जेंडर चेंज हो जाता है, यानी कि स्त्रीलिंग पुल्लिंग है, कारक चेंज हो जाता है, उन्हें हम क्या बोलते हैं? विकारी शब्द। जिसके मूल शब्द का रूपांतरण हो जाता है, विकार हो जाता है, यानी कि चेंज हो जाता है, उन्हें क्या बोला जाता है? विकारी शब्द। उसके बाद नेक्स्ट हमारा आता है अविकारी शब्द। अब देखो बच्चों, अविकारी, अविकारी यानी कि जिसमें किसी भी तरह का कोई परिवर्तन नहीं होता, ऐसे शब्द जिनमें ना तो वचन के आधार पे, ना ही जेंडर के आधार पे, ना ही कारक के आधार पे किसी भी तरह का कोई परिवर्तन यहाँ पे नहीं होता, उन्हें क्या बोलते हैं हम? अविकारी शब्द। ये शब्द बच्चों वो शब्द होते हैं कि जिनकी जहाँ पे ज़रूरत होती है ये वहीं लगते हैं। जैसे अविकारी शब्दों की अगर हम बात करें, अविकारी शब्द होते हैं क्रिया विशेषण, क्रिया विशेषण भी अविकारी शब्द होते हैं। संबंध बोधक, संबंध बोधक अव्यय जिन्हें बोलते हैं, एंड समुच्चय बोधक, समुच्चय बोधक जो जोड़ने का काम करते हैं। एंड नेक्स्ट हमारे पास आता है विसम्यादि बोधक, विसम्यादि बोधक। तो ये जो चार है ये भी क्या है? अविकारी शब्द है। क्रिया विशेषण में भी किसी भी तरह का कोई परिवर्तन नहीं होता अगर हम सेंटेंस की बात करते हैं। संबंध बोधक में भी कोई परिवर्तन नहीं होता, समुच्चय बोधक में भी नहीं, और विसम्यादि बोधक अव्यय, ये सारे अव्यय। विसम्यादि बोधक अव्यय में भी किसी भी तरह का कोई परिवर्तन नहीं होता, इसलिए इन्हें क्या बोला जाता है? अविकारी शब्द बोला जाता है। एग्जाम्पल से हम समझते हैं इसको, जैसे और, अथवा, या, किंतु, परंतु, क्यों, ये सारे क्या हैं? अविकारी शब्द है। अब देखो बच्चों, जैसे अगर हम इनमें किसी भी तरह का वचन चेंज करके देखते हैं, क्या और का वचन चेंज हो सकता है? क्या और किसी भी तरह के वचन में चेंज हो जाएगा? या जो और है उसका कारक चेंज हो जाता है, या फिर और है इसका जेंडर चेंज हो जाता है? तो इनमें किसी भी तरह का कोई परिवर्तन नहीं होता और ये होते हैं अविकारी शब्द। आपने ये चार याद रखने हैं, क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक और अव और विसंवादी बोधक, ये सारे होते हैं अविकारी शब्द। तो ये था हमारा अविकारी शब्द। तो बच्चों नेक्स्ट हमारा टॉपिक आता है अर्थ के आधार पे शब्दों के प्रकार। अर्थ के आधार पे अगर हम शब्दों की बात करें तो चार प्रकार के होते हैं अर्थ के आधार पे शब्द। सबसे पहले आते हैं एकार्थी शब्द, अनेकार्थी शब्द, उसके बाद है विलोम शब्द और पर्यायवाची शब्द। तो सबसे पहले विलोम और पर्यायवाची मैं आपको बता देती हूँ। विलोम शब्द जिन्हें अपोजिट वर्ड भी बोलते हैं या फिर जिनको विपरीतार्थक शब्द भी बोलते हैं, ये अपने आप में पूरा का पूरा एक टॉपिक है। आपको बुक्स में से काफ़ी वर्ड मिल जाएंगे जिसको आप पढ़ सकते हो। नेक्स्ट है पर्यायवाची शब्द। पर्यायवाची शब्दों को हम समानार्थी शब्द भी बोलते हैं और ये भी अपने आप में पूरा का पूरा टॉपिक है जो आपको बुक से इजीली मिल जाएगा। तो हम करते हैं एकार्थी शब्द। एकार्थी शब्द क्या होते हैं बच्चों? जैसे एकार्थी, एक अर्थ वाले, जिन शब्दों का केवल एक ही अर्थ होता है उन्हें हम क्या बोलते हैं? एकार्थी। सिर्फ एक ही मीनिंग होता है इनका, इसलिए इनको नाम दिया गया है एकार्थी शब्द। तो एकार्थी शब्द जो होते हैं बच्चों, तो इसमें क्या आ जाता है? नाम आ जाता है। नाम, किसी का भी नाम। और अगर हम नाम की बात करें तो जो व्यक्तिवाचक संज्ञा होती है उसमें क्या आते हैं? सभी के नाम आते हैं। तो इसमें व्यक्तिवाचक संज्ञा, व्यक्तिवाचक संज्ञा आ जाती है इसमें। अब व्यक्तिवाचक संज्ञा जो है इसमें क्या आते हैं? नाम आते हैं। जैसे किसी भी पर्सन का नाम, किसी स्थान का नाम, किसी वस्तु का नाम, तो ये सारे किस में आते हैं? व्यक्तिवाचक संज्ञा में। अब जैसे राम है, ठीक है, राम किसी व्यक्ति का नाम है तो राम का मीनिंग राम ही होगा, कोई और इसका दूसरा मीनिंग या दूसरा अर्थ इसका नहीं है। एंड उसके बाद आता है आगरा। अब आगरा देखो स्थान का नाम है, ऐसे ही दिल्ली है शहर का नाम है, राधा लड़की का नाम है। तो ये आते हैं हमारे एकार्थी शब्दों में, जिन शब्दों का सिर्फ एक ही मीनिंग होता है और सारी की सारी व्यक्तिवाचक संज्ञा किस में आती है? एकार्थी शब्दों में आती है। तो नेक्स्ट है हमारा बच्चों अनेकार्थी शब्द। अनेकार्थी शब्द देखो अनेक अर्थ, जिन शब्दों के एक से ज़्यादा अर्थ होते हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं? अनेकार्थी शब्द। काफ़ी हमारे जो व्याकरण है उसमें ऐसे शब्द हैं जिसके एक शब्द जो है उसके कई कई अर्थ निकलते हैं, तो उन्हें बोला जाता है अनेकार्थी शब्द। एग्जाम्पल से क्लियर होगा, जैसे हार, हार देखो बच्चों पराजय को भी बोलते हैं, ठीक है, और गले के, गले की माला को भी बोलते हैं। हार पराजय को भी बोलते हैं और गले की माला को भी बोलते हैं। अब देखो इसके एक से ज़्यादा अर्थ हुए, इसलिए जो हार क्या है वो अनेकार्थी शब्द है। ऐसे ही कर, कर किसे बोलते हैं? टैक्स को भी बोलते हैं और हाथ को भी बोलते हैं, तो ये भी क्या हुआ? अनेकार्थी शब्द। कनक, काफ़ी आप पढ़ते हो इस वर्ड के बारे में। कनक बच्चों सोने को बोलते हैं, धतूरे को बोलते हैं और गेहूं को भी बोलते हैं। तो ये सारे क्या होते हैं? अनेकार्थी शब्द। जिन शब्दों का एक से ज़्यादा अर्थ होता है उन्हें बोलते हैं अनेकार्थी शब्द। तो बच्चों आज हमारे शब्द भेद की जो सीरीज़ है वो कंप्लीट हुई। आज हमारी लास्ट क्लास थी ये, ये पूरा का पूरा टॉपिक इसमें कंप्लीट हो गया है। तो बच्चों वीडियो लाइक शेयर करना मत भूलिएगा और अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.